हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप लोग? फ्रेंड देखिए lenovo का laptop है और इस laptop में आ, ऐसा है कि आप रैम मेमोरी आप मतलब जानते हैं कि रैम का जो स्पीड होता है वो मेमोरी कितना जीबी का होता है, लेकिन बहुत सारे laptop में उसका जो स्पीड होता है वो आप चेक नहीं कर सकते हैं। मतलब मेंशन नहीं किया हुआ रहता कहीं पे कि आपका मेमोरी का जो स्पीड है वो कितना है, केवल साइज़ लिखा हुआ रहता है। तो आप कैसे चेक करेंगे? आप बायोस में भी बहुत बार क्या होता है कि बायोस में भी लिखा हुआ रहता है कोई किसी किसी laptop में, तो बायोस में भी आप चेक कर सकते हैं। लेकिन ऐसा होता है कि बहुत सारा laptop में बायोस में भी आपका फ्रिक्वेंसी नहीं दिया हुआ रहता, मतलब जो आपका स्पीड जो रहता है वो आपका नहीं दिया हुआ रहता। तो वो स्पीड को आप मतलब कोई भी विंडोज़ टेन हो या फिर कोई भी ऑपरेटिंग सिस्टम हो, उसमें आप कैसे चेक करेंगे? देखिए हम आपको बायोस में भी इंटर करके आपको दिखाएंगे कि आपका ये बायोस में हमारा क्या दिख रहा है। तो इस बेस में अगर बायोस में दिख जाता है तो अच्छा है, लेकिन अगर नहीं दिखता तो हम वो तरीका आपको बताते हैं कि आप कैसे चेक करेंगे। देखिए हमारे यहाँ पे जो दिख रहा है वो आपका ये इसमें रैम देखिए चार जी बी दिख रहा है और कुछ भी नहीं दिख रहा इस पे, कुछ भी मतलब रैम का कोई डिटेल नहीं है। प्रोसेसर का डिटेल दिया हुआ है लेकिन रैम का कोई डिटेल नहीं है यहाँ पे। तो हम ऐसा करेंगे कि आपको नॉर्मल मोड में फिर से कंप्यूटर को ओएस में आपका लोडिंग करेंगे और फिर हम आपको दिखाते हैं कि वो आप कैसे मतलब चेक करेंगे आपका रैम का स्पीड। मतलब कोई भी आप रैम ख़रीदने जाते हैं तो सेम स्पीड का रैम आप ख़रीदेंगे, लेकिन कैसे ख़रीदेंगे, आपका स्पीड कितना आपका laptop में लगा हुआ वो चेक करने के लिए आपको ये ज़रूरत पड़ेगी। तो ऐसे करके आप चेक करेंगे। तो ये हमारा laptop नॉर्मल अभी चालू मतलब हो रहा है। और ये जो टास्क बार होता है आपका, उस टास्क बार में आपको राइट क्लिक करना होता है और राइट क्लिक करने के बाद टास्क बार ये आपका, आपका मैनेजर जो आपका देखिए ये टास्क मैनेजर जो है इसमें आपको क्लिक करना होगा। टास्क मैनेजर में क्लिक करेंगे तो ऊपर का जो ऑप्शन आपको आएगा, ये ऊपर में आप देख सकते हैं परफॉर्मेंस है। तो परफॉर्मेंस में आप क्लिक करेंगे, इसमें तीन ऑप्शन दिया हुआ है। तो मिडिल में आप मेमोरी देख सकते हैं, मेमोरी जो दिया हुआ उसमें क्लिक करने पे ये आपका सारा डिटेल आपको दिख जाएगा। यहाँ पे डिटेल जो देखिए two one three three megahertz आपका ये रैम जो लगा हुआ है two one three three megahertz का स्पीड का। तो आपका जो प्रॉब्लम मतलब जो था वो हमारे स्पीड का क्या कैसे चेक करेंगे, तो यहाँ से चेक कर सकते हैं। और भी कोई डिटेल हो तो आप यहाँ से देख सकते हैं, प्रोसेसर का भी और मेमोरी का भी। ठीक है फ्रेंड, तो ये प्रॉब्लम आपका सॉर्ट आउट इस तरह हो सकता है।
तो ये वीडियो जैसे कि हम आपका प्रोसेसर का स्पीड कैसे कैसे चेक करेंगे इसलिए बनाया गया है। आपको अगर पसंद आती है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.